नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 19 सितंबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Ganesh Chaturthi का पर्व आज, जाने शुभ मुहूर्त। Bihar Police दरोगा के 1288 पदों पर भर्ती के लिए मिली मंजूरी। बत्तीसवीं all India GV Mavalankar shooting championship में बिहार के लाल ने जीता स्वर्ण पदक। आदित्य एल एक ने वैज्ञानिक आंकड़े एकत्र करना किया शुरू। वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम को फेवरेट नहीं मानते कपिल देव। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SJVN में 308 पदों पर निकली भर्ती। भारत सरकार और हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार के संयुक्त उपक्रम और मिनी रत्न कंपनी SJVN limited ने दो अलग अलग अधिसूचना के माध्यम से कुल 308 पदों पर भर्ती निकाली है, जिसके पहले विज्ञापन के तहत विभिन्न विभागों में फील्ड इंजीनियर और फील्ड ऑफिसर के कुल एक सौ तिरपन पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। तो वहीं दूसरे विज्ञापन के तहत तमाम विभागों में जूनियर फील्ड इंजीनियर और जूनियर फील्ड ऑफिसर के कुल 155 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में जो उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वह SJVN की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash S J V N dot N I C dot in slash C U R R E N T dash jobs slash चौरानवे पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 9 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो फील्ड इंजीनियर और फील्ड ऑफिसर पदों के लिए उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त उच्च शिक्षा संस्थान से स्नातक डिग्री उत्तीर्ण या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन प्राप्त किया होना चाहिए। वहीं जूनियर फील्ड इंजीनियर और जूनियर फील्ड ऑफिसर पदों के लिए उम्मीदवारों को फुल टाइम इंजीनियरिंग डिप्लोमा या संबंधित विषय में स्नातक पीजी उत्तीर्ण होना चाहिए। Ganesh Chaturthi का पर्व आज, जाने शुभ मुहूर्त। आज यानी कि 19 सितंबर को Ganesh Chaturthi है। ऐसे में आज गणपति जी अपने भक्तों के घर में पधारने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह पर्व हर साल भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की Chaturthi तिथि को शुरुआत होती है और पूरे 10 दिन तक चलती है और फिर 10 दिनों के बाद भगवान गणेश की विदाई कर दी जाती है, जिसे अनंत चतुर्दशी और गणेश विसर्जन भी कहते हैं। मालूम हो कि Ganesh Chaturthi को लेकर ऐसी मान्यता है कि इस दौरान गणेश भगवान की मन से पूजा उपासना करने पर धन धान्य का सुख मिलता है। कई लोग ऐसे भी होते हैं जो इस दिन अपने घर में गणपति जी की मूर्ति लाते हैं और विधिवत तरीके से उनको स्थापित कर पूजा अर्चना करते हैं। अगर हम Ganesh Chaturthi के शुभ मुहूर्त की बात करें तो हिंदू पंचांग के अनुसार बीते दिन यानी कि 18 सितंबर के दिन दोपहर दो बजकर नौ मिनट से Ganesh Chaturthi की शुरुआत हो गई है, जो कि आज दोपहर के तीन बजकर तेरह मिनट तक रहेगी। वहीं मूर्ति स्थापित करने का शुभ मुहूर्त पंचांग के अनुसार आज सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट से दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी।
बिहारी बर्थडे में आज हम बात करेंगे Ayesha Aiman के बारे में। Ayesha Aiman का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। यह एक भारतीय मॉडल और सौंदर्य प्रतियोगिता की खिताब धारक है। उन्हें ग्लैमरानंद मिस इंडिया इंटरनेशनल 2015 का ताज पहनाया गया और उन्होंने टोक्यो जापान में आयोजित मिस इंटरनेशनल 2015 प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व किया। उन्हें मिस इंटरनेशनल पेजेंट में पैनासोनिक संगठन द्वारा वर्ष 2015 के लिए पैनासोनिक ब्यूटी एम्बेसडर और Japan tourism and international cultural association द्वारा Miss visit Japan tourism ambassador से सम्मानित किया गया था। मॉडलिंग उद्योग में उनके योगदान के बावजूद सुप्रिया एमन को 2018 मई में एशिया मॉडल फेस्टिवल में दक्षिण कोरिया सियोल में एशिया स्टार मॉडल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वह वर्ष 2012 से मॉडलिंग कर रही हैं और Lakme fashion week, Madam style week, Blenders Pride Bangalore fashion week, Chennai international fashion week, Volvo Coimbatore fashion week और गीतांजलि ग्रुप के लिए रनवे पर चल चुकी हैं। वह Kingfisher ultra fashion tour, international gems and jewellery show, runway showcase, Femina showcase, Times wedding fashion fiesta, Galani fashion show, I N I F D, Lakhotia institute of fashion and design, Kaas fashion show, I T D का भी हिस्सा रही हैं। आदित्य एल एक ने वैज्ञानिक आंकड़े एकत्र करना किया शुरू। सूर्य का अध्ययन करने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा अंतरिक्ष में भेजे गए पहले अंतरिक्ष मिशन आदित्य एल एक को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल आदित्य एल एक के द्वारा वैज्ञानिक आंकड़े एकत्र करना शुरू कर दिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। इसरो ने ट्वीट कर लिखा है कि आदित्य एल एक ने वैज्ञानिक डेटा एकत्र करना शुरू कर दिया है। एस टी ई पी एस उपकरण के सेंसर ने पृथ्वी से पचास हजार किलोमीटर से अधिक दूरी पर सुपर थर्मल और ऊर्जावान आयनों और इलेक्ट्रॉनों को मापना शुरू कर दिया है। यह डेटा वैज्ञानिकों को पृथ्वी के आसपास के कणों के व्यवहार का विश्लेषण करने में मदद करता है। यह चित्र किसी एक इकाई द्वारा एकत्र किए गए ऊर्जावान कण वातावरण में भिन्नता को प्रदर्शित करता है। बत्तीसवीं all India GV Mavalankar shooting championship में बिहार के लाल ने जीता स्वर्ण पदक। बत्तीसवीं all India GV Mavalankar shooting championship में बिहार के लाल गौरव भारती के द्वारा 300 में से 226 स्कोर के साथ अपने नाम स्वर्ण पदक किया गया है। बता दें कि यह चैंपियनशिप आसनसोल में आयोजित किया गया था, जिसमें गौरव भारती के द्वारा अपने नाम यह उपलब्धि की गई है। मालूम हो कि गौरव भारती के पिता रंजीत भारती भी नेशनल स्वर्ण पदक विजेता रह चुके हैं। वहीं गौरव भारती की इस उपलब्धि पर बिहार राज्य राइफल संघ के सचिव कुमार त्रिपुरारी सिंह, उपाध्यक्ष गया प्रसाद, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के डीजी रविंद्रन शंकरन और खेल मंत्री जितेंद्र राय के द्वारा उनके उज्जवल भविष्य के लिए बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई है। इसके साथ ही आईपीआरडी बिहार पर सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा भी पोस्ट शेयर कर बिहार के लाल गौरव भारती को बत्तीसवीं all India GV Mavalankar shooting championship में स्वर्ण पदक जीतने पर हार्दिक बधाई दी है।
Bihar police दरोगा के एक हज़ार दो सौ अट्ठासी पदों पर भर्ती के लिए मिली मंजूरी। गृह विभाग के द्वारा Bihar Police में दरोगा के एक हज़ार दो सौ अट्ठासी पदों पर भर्ती के लिए रोस्टर को मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी अपर पुलिस महानिदेशक मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा बीते दिन पुलिस मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी गई है। उन्होंने बताया कि अब बहुत जल्द ही Bihar Police दारोगा भर्ती के लिए अधियाचना अवर सेवा आयोग को भेजा जाएगा। उन्होंने बताया कि एक हजार दो सौ अट्ठासी पदों में से तेरह पद खेलकूद कोटा के लिए होंगे। वहीं अब उम्मीद की जा रही है कि अगले महीने यानी कि अक्टूबर तक इस भर्ती के लिए विज्ञापन प्रकाशित कर दिया जाएगा। वहीं अगर इसके लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इस भर्ती के लिए स्नातक योग्यता मांगी जा सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती से जुड़ी सारी लेटेस्ट जानकारी आयोग की website B P S S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर देख सकते हैं। मालूम हो कि वर्तमान में राज्य में इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर सिपाही की बहाली को लेकर आवेदन प्रक्रिया खत्म हुई है। Bihar Police ने इस साल की इतनी कार्रवाई। बीते दिन Bihar Police मुख्यालय एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस वर्ष यानी कि वर्ष दो हज़ार तेईस से Bihar Police के द्वारा कितनी कार्रवाई की गई है, जिसके तहत जनवरी दो हज़ार तेईस से अगस्त तक Bihar Police के द्वारा गठित विशेष पुलिस बल एसटीएफ के द्वारा गिरफ्तार किए गए मोस्ट वांटेड अपराधियों की संख्या चार सौ एक है, जिनमें से तेरह घोषित इनामी, टॉप दस की संख्या अट्ठासी, नक्सली उन्नीस और एक इनामी नक्सली शामिल है। वहीं एसटीएफ की कार्रवाई में देसी आग्नेयास्त्रों की बरामदगी एक सौ तेरह, पुलिस बल से अभियान के दरमियान लूटे या छीने लिए गए पांच हथियारों की बरामदगी, ए के सैतालीस, तीन एस एल आर राइफल, एक हजार तीन सौ तीन राइफल, एक डेटोनेटर तेरह हजार आठ सौ छह, जो तादाद नक्सलियों के खराब मंसूबों को दर्शाता है। हालांकि केवल अगस्त महीने में एसटीएफ द्वारा कार्रवाई करते हुए बारह मोस्ट वांटेड अपराधी को गिरफ्तार किया गया है। इन सब के अलावा एडीजी के द्वारा vaishali थाने में शराब तस्करी मामले को लेकर भी अपना बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि इस मामले में चार लोगों को निलंबित कर जेल भेज दिया गया है और साथ ही इसमें शामिल लोगों की संलिप्ति की जांच एसपी लेवल से की जा रही है। ऐसे में मामला क्लियर होते ही बाकियों पर भी पुलिस के द्वारा सख्त कार्रवाई की जाएगी। बीपीएससी के सफल शिक्षक अभ्यर्थियों को मिलेगा नियुक्ति पत्र। नवंबर के अंतिम सप्ताह से दिसंबर के शुरुआती सप्ताह के दौरान बिहार की राजधानी पटना के गांधी मैदान में बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के वैसे एक लाख से अधिक अभ्यर्थी जो सफल होंगे उन्हें कैंप लगाकर नियुक्ति पत्र बांटा जा सकता है। इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार जैसे ही बीपीएससी शिक्षक भर्ती रिजल्ट की घोषणा की जाएगी, वैसे ही सरकार की ओर से पटना के गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांटने की घोषणा भी कर दी जाएगी। वहीं नियुक्ति पत्र देने के बाद कुछ दिन शिक्षा विभाग की ओर से शिक्षकों को ट्रेनिंग दी जाएगी, जिसमें उन्हें बताया जाएगा कि किस प्रकार शिक्षा के गुणवत्ता का स्तर को सुधार जा सकता है और उसमें किस तरह अपनी भूमिका अदा की जा सकती है।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे तुतला भवानी झरना के बारे में। तुतला भवानी तुतराही या टिटुला धाम के नाम से भी जाना जाता है। यह तिलौथू के पास और डेहरी ऑन सोन से लगभग 20 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित है। उत्तर पश्चिम और दक्षिण पूर्व से ये दो बड़े पहाड़ हैं। दो बड़े पहाड़ एक उत्तर पश्चिम से और दूसरा दक्षिण पूर्व से मिलकर एक खड़ी घाटी बनाते हैं जो एक मील तक फैली हुई है। बीच में एक झरना है जो घाटी के मध्य में कछुआर नदी बहती है। यह सब एक आकर्षक दृश्य बनाता है। पूर्व से यह घाटी 300 मीटर वीक घाटों तक फैली हुई है। पश्चिम से यह केवल 50 मीटर तक सिकुड़ती है। पश्चिम से एक झरना बनता है जो 200 मीटर की ऊंचाई से गिरता है। यह स्थान देवी मां तुतला भवानी के मंदिर और अविश्वसनीय झरने के लिए जाना जाता है। तुतलेश्वरी भवानी मंदिर के आसपास की प्राकृतिक छटा मनोरम है। महिषासुर मर्दिनी की प्रतिमा तुतराही जलप्रपात के मध्य में स्थापित है। पूरे rohtas व kaimur जिले में इस प्रकार का अद्भुत जलप्रपात नहीं है। तुतला भवानी शहर के शोर और प्रदूषण से मुक्त सबसे सुंदर जगह है। झरने के साथ पहाड़ी दृश्य अद्भुत है जो पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। भारतीय पूर्व मध्य रेलवे ने तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के फेरों में की बढ़ोतरी। यात्रियों की सुविधा के लिए भारतीय पूर्व मध्य रेलवे के द्वारा स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाता है। वहीं इस स्पेशल ट्रेनों के परिचालन पर यात्रियों की सकारात्मक प्रतिक्रिया को देखते हुए भारतीय पूर्व मध्य रेलवे के द्वारा तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के फेरों में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि जिन ट्रेनों के फेरों में बढ़ोतरी की गई है उनमें गाड़ी संख्या शून्य तीन दो एक पाँच और शून्य तीन दो एक छह patna थावे patna स्पेशल ट्रेन के परिचालन में इकहत्तर इकहत्तर फेरे की वृद्धि करते हुए तीस सितंबर 2023 से बढ़ाकर 10 सितंबर 2023 तक कर दिया गया है। वहीं इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य दो शून्य दो चार और शून्य दो शून्य दो तीन patna हावड़ा patna स्पेशल ट्रेन के परिचालन में ग्यारह ग्यारह फेरे की वृद्धि करते हुए 24 सितंबर 2023 से बढ़ाकर 1 अक्टूबर से 10 दिसंबर 2023 तक प्रत्येक रविवार को चलाने का निर्णय लिया गया है। इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य तीन दो दो नौ और शून्य तीन दो तीन शून्य पूरी patna पूरी स्पेशल ट्रेन के परिचालन में 10 फेरी की वृद्धि करते हुए 7 दिसंबर 2023 तक प्रत्येक गुरुवार को और 8 दिसंबर 2023 तक प्रत्येक शनिवार को चलाने का निर्णय लिया गया है। अयोध्या के राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर बिहार में तैयारियां तेज। अयोध्या में निर्माण किए जा रहे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा जनवरी में होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर बिहार में भी तैयारियां तेज हो गई है। दरअसल रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए मां जानकी के मायके से नेपाल के जनकपुर धाम और बिहार के मिथिला धाम से संत महंतों की टोली के द्वारा भार लेकर जाया जाएगा। वहीं मिथिला परंपरा के अनुसार माता सीता के मायके से ससुराल पक्ष को जो भार भेजा जाएगा उसमें सभी प्रकार के मौसमी फल, मिष्ठान, श्रृंगार सामग्री, भगवान श्री राम व माता सीता समेत उनके पूरे परिवार के लिए वस्त्र आदि शामिल होंगे। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इसके लिए एक संयुक्त कमेटी का गठन भी किया गया है।
राष्ट्रपति से सम्मानित किसान अर्जुन मंडल पहुंचे jamui, लोगों ने किया भव्य स्वागत। बिहार के jamui के लक्ष्मीपुर प्रखंड के चिनवरिया इलाके के अर्जुन मंडल को 12 सितंबर को दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा 2021-22 के plant genome saviour farmers award और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। वहीं अब वह jamui पहुंच चुके हैं, जहां उनका लोगों के द्वारा भव्य रूप से स्वागत किया गया। वहीं इस दौरान अर्जुन मंडल के द्वारा किसानों की हरियाली का भी नारा दिया गया और कहा गया कि पुरस्कार मेरा नहीं बल्कि पूरे जिले का है। मेरा सपना है कि हर रसोई में औषधीय पौधा हो। इसके साथ ही इसके साथ ही इस दौरान उन्होंने लोगों से कहा कि हर खेत में हरियाली हो, हर घर में खुशहाली हो और हर चेहरे पर लाली हो। यही हम सबका मकसद है। भारत नेपाल इंटरनेशनल बॉर्डर पर बांग्लादेशी नागरिक हुआ गिरफ्तार। बीते दिन इमिग्रेशन विभाग के द्वारा बिहार के पूर्वी चंपारण के रक्सौल में भारत नेपाल इंटरनेशनल बॉर्डर पर एक बांग्लादेशी नागरिक को गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान श्रवण बड़ुआ के रूप में की गई है। बता दें कि यह युवक नेपाल से भारत में घुसने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सही समय पर उसे इमिग्रेशन विभाग के द्वारा पकड़ लिया गया। बता दें कि श्रवण बड़ुआ के पास से बांग्लादेशी पासपोर्ट और साथ ही भारतीय आधार कार्ड, पैन कार्ड और वोटर आईडी कार्ड बरामद किए गए हैं। ऐसे में विभाग के द्वारा यह पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि वह बांग्लादेश से भारत कैसे पहुंचा और किसकी मदद से उसने भारतीय आधार कार्ड, पैन कार्ड और वोटर आईडी कार्ड बनवाया है। मालूम हो कि युवक को गिरफ्तार किए जाने के बाद आईबी की टीम, एसएसबी व अन्य सुरक्षा बल के द्वारा युवक से पूछताछ की जा रही है। हालांकि शुरुआती पूछताछ में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि वह भारतीय नागरिकता लेकर बोधगया में रहता था। माता सीता पर मिथिला पेंटिंग वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारी। इन दिनों बिहार के गया में सवा दो मीटर चौड़ाई और करीब 800 मीटर से भी अधिक की लंबाई की मिथिला पेंटिंग, जो कि पूरी तरह से माता सीता के जीवन के सभी स्वरूपों पर आधारित है, बनाई जा रही है। बता दें कि अब यह पेंटिंग पूरा होने के अंतिम चरण में है। इस बारे में मिथिला सृजन के सदस्य राजेश चौधरी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि देश में एक स्थान पर किसी देवी देवता या अन्य का इतने लंबे एरिया में पूर्ण जीवन चरित्र का चित्रण मिथिला पेंटिंग में कहीं नहीं है। ऐसे में यह एक रिकॉर्ड हो सकता है, इसलिए हम इसके लिए गिनीज बुक ऑफ का वर्ल्ड और गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड वालों से संपर्क करेंगे ताकि इस पेंटिंग को उसमें दर्जा दिया जा सके। उन्होंने बताया कि पितृपक्ष मेले की शुरुआत होने से पहले इस पेंटिंग को पूरा कर लिया जाएगा। बिहार के कई जिलों में बारिश की संभावना। प्रदेश में इन दिनों भले ही बारिश न हो रही हो, लेकिन मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार 22 सितंबर तक प्रदेश में बारिश की संभावना जताई गई है। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार उत्तर और पूर्व के जिलों में बारिश की संभावना है। इन जिलों को लेकर अभी से ही येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार आज प्रदेश के उत्तर मध्य और उत्तर पश्चिम के जिलों में एक या दो स्थानों पर वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। तो वहीं 20 सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पूर्व और उत्तर मध्य के साथ ही दक्षिण पूर्व के जिलों में बारिश होने की पूरी संभावना है। साथ ही इस दौरान वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की भी पूरी संभावना है।
गोपालगंज में शराब की बड़ी खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला गोपालगंज जिले के कुचायकोट थाना क्षेत्र के जलालपुर रोड का है, जहां से उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक कार से भारी मात्रा में हरियाणा निर्मित अंग्रेजी शराब बरामद किया गया है और साथ ही एक महिला समेत दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान सुमित कुमार और पिंकी देवी के रूप में की गई है। फिलहाल इस मामले की आगे जांच पड़ताल की जा रही। पुराने संसद भवन में मोदी का भावुक संबोधन, आज नए संसद में चलेगी विशेष सत्र। बीते दिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पुराने संसद भवन के भीतर संसद के विशेष सत्र को संबोधित करते हुए कहा गया कि सदन से विदाई लेना एक बेहद भावुक पल है। परिवार भी अगर पुराना घर छोड़कर नए घर जाता है तो बहुत सारी यादें उसे कुछ पल के लिए झकझोर देती है और हम यह सदन को छोड़कर जा रहे हैं तो हमारा मन मस्तिष्क भी उन भावनाओं से भरा हुआ है और उनके अनेक यादों से भरा हुआ है। उत्सव, उमंग, खट्टे मीठे पल, नोकझोंक इन यादों के साथ जुड़ा है। जब मैं पहली बार सांसद के रूप में इस भवन में आया था, वह पल मेरे लिए भावनाओं से भरा हुआ था। मैं कल्पना नहीं कर सकता, लेकिन भारत के लोकतंत्र की ताकत है कि रेलवे प्लेटफॉर्म पर गुजारा करने वाला एक बच्चा पार्लियामेंट पहुंचता है। मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि देश मुझे इतना सम्मान देगा। इसके साथ ही उन्होंने कई और बातें भी कही जो सभी को भावुक करने वाली थी। दरअसल बीते दिन पुराने संसद में विशेष सत्र का आखिरी दिन था और आज से यानी कि उन्नीस सितंबर से विशेष सत्र नए संसद भवन में आयोजित किया जाएगा। बता दें कि आज नए संसद भवन में जाने के दौरान संसद कर्मचारी नेहरू जैकेट और खाकी रंग के पैंट पहनेंगे। अड़तीस जिलों की यात्रा पर निकलेंगे तेजस्वी यादव। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में अब उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा भी एक बड़ा निर्णय लिया गया है, जिसके तहत अगले महीने यानी कि अक्टूबर से वो जिलों की यात्रा पर निकलने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अक्टूबर महीने से तेजस्वी यादव के द्वारा बिहार के सभी अड़तीस जिलों में यात्रा कर संगठन को मजबूत करने का काम किया जाएगा। वहीं इससे पहले वे पार्टी के कार्यकर्ताओं और जिलाध्यक्षों के साथ बैठक भी करेंगे। मालूम हो कि यात्रा के दौरान तेजस्वी यादव बूथ स्तर तक राजद की मजबूती का जायजा लेंगे और कहीं कोई विवाद या परेशानी होती है तो उसको सुलझाने की कोशिश करेंगे। तेजस्वी यादव अपनी यात्रा में देखेंगे कि बिहार के गाँव कस्बे को कैसे सुदृढ़ किया जा सके। बता दें कि इस बात की जानकारी राजद पार्टी के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव के द्वारा दी गई है। सीएम नीतीश ने फिर बुलाई दो दिनों की बड़ी बैठक। एक तरफ जहां बिहार में जल्द चुनाव की चर्चा चल रही है, तो वहीं दूसरी ओर अब एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पार्टी नेताओं की एक बड़ी बैठक बुलाई गई है। बता दें कि मुख्यमंत्री की यह बैठक विधानसभा स्तर के नेताओं के साथ होने वाली है। मालूम हो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बुलाई गई पहली बैठक में सभी प्रकोष्ठों के अध्यक्ष के साथ सीएम नीतीश बैठक करेंगे, तो वहीं दूसरी बैठक में विधानसभा प्रभारियों के साथ मंथन किया जाएगा।
वहीं इसके अलावा उसी दिन ही सीएम नीतीश एक अनेक मार्ग स्थित मुख्यमंत्री आवास में विधानसभा उम्मीदवारों के साथ बैठक करेंगे और चुनाव को लेकर फीडबैक लेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सीएम नीतीश के द्वारा पहली बैठक तेईस सितंबर को बुलाई गई है, तो वहीं दूसरी बैठक चौबीस सितंबर को बुलाई गई है। कुशवाहा ने बताया सीएम नीतीश के उम्र कम होने का कारण। बीते दिन राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा पार्टी के मिलन समारोह में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर कहा गया कि जितना दिन वो महागठबंधन में रहेंगे उतनी उनकी उम्र कम होगी, इसलिए हम चाहते हैं कि वह महागठबंधन से बाहर निकल जाए। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार मेरे बड़े भाई जैसे हैं, उनसे मेरी व्यक्तिगत रूप से हमदर्दी है। वह जीवन भर बीजेपी के साथ रहे और अब अलग हो गए। नीतीश कुमार उस दिन भी सेक्युलर थे जब मैं भाजपा के साथ नहीं था और आज भी वो सेक्युलर है जब मैं भाजपा के साथ हूँ। वो कहते थे कि थ्री सी से कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, लेकिन अब ऐसा लगता है कि वह एक सी हटा दिए हैं क्या। उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश को महागठबंधन में देखकर मुझे अच्छा नहीं लग रहा। इस वजह से वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम को फेवरेट नहीं मानते कपिल देव। बीते शनिवार को भारतीय टीम की ओर से अपने बेहतरीन प्रदर्शन के बदौलत श्रीलंका को 10 विकेट से हराते हुए एशिया कप 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया गया। लेकिन इसके बावजूद भी भारतीय टीम के पूर्व कप्तान कपिल देव वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम को फेवरेट नहीं मानते। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए भारतीय टीम के एशिया कप में प्रदर्शन को लेकर कहा कि बहुत ही शानदार मैच हुआ। एक क्रिकेटर होने के नाते वे चाहते थे कि एक अच्छा मैच हो, लेकिन एक खिलाड़ी के तौर पर उन्हें महसूस हुआ कि तीस रनों पर ऑल आउट करो और मैच को जीतो। वहीं भारत की मेजबानी में अगले महीने होने वाले वनडे वर्ल्ड कप पर कपिल देव ने बताया कि उनके मुताबिक सबसे पहले भारतीय टीम को टॉप चार में पहुंचना होगा, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। अभी भी आप ये कह नहीं सकते कि विश्व कप जीतने के लिए टीम इंडिया फेवरेट है। उन्होंने कहा कि भारतीय टीम ने बहुत मेहनत की है और टीम बहुत अच्छी है। उन्होंने कहा कि वे अपनी टीम के बारे में सब कुछ जानते हैं, लेकिन दूसरे टीमों के बारे में वो कुछ नहीं जानते। भारतीय टीम मार्की टूर्नामेंट खेलने के लिए और जीतने के लिए बिल्कुल तैयार है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो अमेरिका के विश्व धर्म संसद में ऐतिहासिक भाषण दिया। भारत की उत्तरी सीमा पर उन्नीस सौ बासठ में चीन द्वारा आक्रमण किया गया। सर्वोच्च न्यायालय ने दो हज़ार आठ को छत्तीसगढ़ में नक्सली गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए शुरू किए गए सलाव जिड्यू को कार्यकर्ताओं की गतिविधियों को बंद करने का निर्देश दिया। गुजरात के गोधरा कांड के बाद भड़के दंगे की मामले की जांच कर रहे नानावती आयोग ने दो हज़ार नौ को राज्य में मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी तथा छह अन्य लोगों को तलब करने की मांग वाली याचिका को निपटारा किया। भारतीय गायक, संगीतकार और अभिनेता लकी अली का जन्म उन्नीस सौ अट्ठावन में हुआ। भारतीय क्रिकेटर आकाश चोपड़ा का जन्म उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ। हिंदी भाषा के प्रसिद्ध और सम्मानित कवि कुंवर नारायण का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। बीसवीं शताब्दी के भारतीय सांस्कृतिक उन्नयन में विशेष योगदान देने वाले विद्वान श्रीपाद दामोदर सातवलेकर का जन्म अठारह सौ सड़सठ में हुआ। सिखों के चौथे गुरु सिख गुरु रामदास का निधन पंद्रह सौ इक्यासी में हुआ। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के विद्वान विष्णु नारायण भातखंडे का निधन उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ। चर्चित लेखिका सुमित्रा नंदन पंत की मानस पुत्री सरस्वती प्रसाद का निधन दो हज़ार तेरह में हुआ। भारतीय इतिहास में प्रसिद्ध मुगल वंश का ग्यारहवां बादशाह रफीउद्दौला का निधन सत्रह सौ उन्नीस में हुआ।
वायरल खबर में आज हम बात करेंगे उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि Times of India news report में दावा किया गया है कि उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन ने तीन वर्षों में एक सौ अड़सठ कृतंकों को पकड़ने के लिए उनहत्तर दशमलव पाँच लाख रुपए खर्च किए हैं, जो प्रति कृतंक इकतालीस हजार रुपए है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह लेख भ्रामक है, जो लागत आई है वह प्रकृति में निवारक है। लखनऊ मंडल में अनुरक्षित सभी कोचों में कॉकरोच, कृतंक, खटमल, मच्छर आदि के कीट नियंत्रण के लिए लागत थी। लागत प्रतिवर्ष औसतन पच्चीस हजार कोचों में कीट नियंत्रण के लिए थी, यानी लगभग चौरानवे रुपए प्रति कोच प्रतिवर्ष या आठ रुपए प्रति कोच प्रति माह से कम। यूपीआई खाते में नहीं है पैसा, फिर भी ऐसे कर सकते हैं भुगतान। क्या आप जानते हैं कि अगर आपके खाते में पैसा ना हो तो भी आप यूपीआई के जरिए भुगतान कर सकते हैं? दरअसल भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों को इस बात की इजाजत दे दी है कि वह अपने यूपीआई यूजर्स को एक क्रेडिट लाइन फैसिलिटी ऑफर कर सके, यानी आप पहले से तय एक सीमा तक पैसे यूपीआई से क्रेडिट कर लेकर खर्च कर सकते हैं। यह एक तरह की ओवरड्राफ्ट सुविधा है जो बैंक अपने यूपीआई यूजर्स को दे रही हैं। इस सुविधा को गूगल पे, पेटीएम, मोबीक्विक या किसी अन्य यूपीआई ऐप के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। हालांकि सबसे पहले बैंक को आपसे सुविधा को एक्टिवेट करने की इजाजत लेनी होगी। जब ये क्रेडिट लाइन अप्रूव हो जाएगी तो आप यूपीआई के जरिए इस क्रेडिट लाइन का इस्तेमाल कर सकेंगे। इसमें कुछ बैंक क्रेडिट लाइन की इस्तेमाल की गई सीमा पर चार्ज वसूलते हैं, तो कुछ बैंक आपको कुछ दिनों की मोहलत देते हैं। अगर आपको यूपीआई नाउ पे लेटर की सुविधा इस्तेमाल करनी है तो सबसे पहले आपको इसके लिए अपने बैंक से बात करनी होगी। मुकेश सहनी ने पक्ष विपक्ष पर साधा निशाना। बीते दिन विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख और पूर्व मंत्री मुकेश सहनी के द्वारा अपनी निषाद संरक्षण संकल्प यात्रा के क्रम में अरवल में लोगों को संबोधित करते हुए पक्ष और विपक्ष पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि आज हम लोगों के पास सबसे बड़ा हथियार वोट का अधिकार है। आज सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, सबको प्रधानमंत्री बनने के लिए वोट चाहिए, जबकि हमें आरक्षण चाहिए। इसलिए हमारी जो सुनेगा उसकी हम सुनेंगे और जो हमारी नहीं सुनेगा उसकी हम भी नहीं सुनेंगे। उन्होंने कहा कि कई राज्यों में यह आरक्षण मिला हुआ है, लेकिन आज बिहार, यूपी और झारखंड में इस आरक्षण को लेकर हम लोगों को संघर्ष करना पड़ रहा है। अगर निषाद को पहले ही आरक्षण मिल गया होता तो आज निषाद के बच्चों को मछली नहीं मारनी पड़ती। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस राज्य सरकार में नंदिनी कृषक समृद्धि योजना शुरू की गई है? Option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Uttarakhand, option D Bihar.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, हाल ही में IEPFA ने कहां अपना स्थापना दिवस मनाया है? Option A New Delhi, option B Greater Noida, option C Indore, option D Hyderabad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला सवाल, रथ का वह कौन सा प्रथम राज्य है जिसने भूमि सुधार कानून बनाया है? Option A Orissa, option B Bihar, option C Paschim Bengal, option D Andhra Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिहार। अगला सवाल, निम्न में से कौन बिहार के पहले महत्वपूर्ण सूफी संत थे? Option A Shahabuddin Jagjot, option B Syed Ibrahim Chishti, option C Inam Taj Faqih, option D Sharfuddin Yahya Maneri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी इनाम ताज फकीह। अगला सवाल, बिहार में पिरिया व्रत किस क्षेत्र में अत्यधिक प्रचलित है? ऑप्शन ए भोजपुरी क्षेत्रों में, ऑप्शन बी मिथिला क्षेत्रों में, ऑप्शन सी दोनों में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भोजपुरी क्षेत्रों में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, मोहम्मद शहनवाज आलम, दीपेंद्र कुमार, पवन सिंह, अतीक खान, साहिल आलम, राजकिशोर महतो, मोहम्मद शकीर हुसैन, रानी कुमारी, प्रयाग सिंह, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद जुबेर आलम, प्रियामल यादव, अनवर करीम खान, मंटू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा दिए गए बयान को ध्यान में रखते हुए आपके अनुसार क्या सीएम नीतीश को महागठबंधन से अलग होकर बीजेपी के साथ चले जाना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।